Dear students, JEE Main session 1 2022 का रिजल्ट अभी कल ही डिक्लेयर हुआ है और हमेशा की तरह Resonance के बच्चों ने इस बार भी बहुत शानदार प्रदर्शन किया है। कुछ Highlights है रिजल्ट की जो मैं अभी आपके सामने प्रस्तुत करूंगा और हमारी टीम के मेंबर्स उन Highlights को साइड में स्क्रीन पे भी दिखाएंगे। आ, मैं पहले ही बताना चाहता हूं कि अभी तक हमने लगभग 60% बच्चों का रिजल्ट देख पाए हैं। 40% स्टूडेंट्स की डिटेल अभी हमारे पास आनी बाकी है, हम उनका रिजल्ट देख रहे हैं। तो जो 60% बच्चे हैं लगभग उनमें से ही ये रिजल्ट मैं आपको बता रहा हूं। सबसे पहले <clears throat> मैं कुछ Statistics शेयर कर रहा हूं, जैसे कि 99.99 परसेंटाइल से ऊपर बच्चों की संख्या 99.99 या उससे ऊपर, ये हमारे दो बच्चे हैं। पूरे पीसीएम के टोटल की बात कर रहा हूं मैं। दो बच्चों ने इसमें परफॉर्म किया है, दोनों बच्चे हमारे क्लासरूम के हैं। और <clears throat> 99.95 परसेंटाइल से ज़्यादा जो बच्चे हैं, बराबर या ज़्यादा 99.95 परसेंटाइल से, ये हमारे 11 स्टूडेंट्स हैं। और इन 11 स्टूडेंट में दो स्टूडेंट हमारे डिस्टेंस लर्निंग के हैं। 99 परसेंटाइल या उससे ज़्यादा स्कोर करने वाले जो बच्चे हैं उनकी संख्या है 270। 95 परसेंटाइल से ऊपर नौ सौ अड़सठ, 968 बच्चों ने परफॉर्म किया है। और 90 परसेंटाइल या उससे ज़्यादा स्कोर लाने वाले बच्चे हैं 1671, 1671 बच्चों ने 90 परसेंटाइल से ज़्यादा स्कोर किया है। ये तो ओवरऑल Statistics है पीसीएम के टोटल की। इसमें मैं अगर हिंदी मीडियम के बच्चों की बात करूं, जो एक स्पेशल कैटेगरी है बच्चों की, और फीमेल्स की बात करूं तो इसमें हिंदी मीडियम के बच्चे हैं 99 परसेंटाइल से ऊपर एक स्टूडेंट ने स्कोर किया है। 95 परसेंटाइल से ऊपर या बराबर 11 बच्चों ने किया है। 90 परसेंटाइल या उससे ज़्यादा 24 बच्चों ने परफॉर्म किया है। गर्ल्स कैंडिडेट में 99 या उससे ऊपर परसेंटाइल में बारह, 12 गर्ल्स हैं। 95 परसेंटाइल या उससे ऊपर में एक सौ इकतालीस, 141 गर्ल्स हैं। 90 परसेंटाइल या उससे ऊपर 274 गर्ल्स ने परफॉर्म किया है। अब इसके अलावा कुछ और Highlights हैं जो मैं शेयर करना चाहता हूं। आ, हमारे संस्थान से वरदान वर्मा नाम का स्टूडेंट है जो Kota सेंटर पे पढ़े हैं इलेवन ट्वेल्थ में। इन्होंने Kota सारे इंस्टीट्यूट में, जितने भी Kota में इंस्टीट्यूशंस हैं, उन सारे इंस्टीट्यूट्स के बच्चों में Kota में जिन्होंने पढ़ाई की है उन सारे बच्चों में Kota से बेस्ट परसेंटाइल हासिल की है, जो भी अब तक की सूचना हमारे पास है उसके हिसाब से। और ये परसेंटाइल है 99.998 परसेंटाइल, यानी कि Kota से किसी भी स्टूडेंट की जो बेस्ट परसेंटाइल है वो ये है जो Kota में पढ़ा है। ये हमारे रेगुलर दो आ, साल के कोर्स के स्टूडेंट हैं और साथ ही साथ इन्होंने ओबीसी कैटेगरी में भी पूरे देश भर में टॉप फाइव के अंदर हासिल किया है ये परसेंटाइल। इसी प्रकार से एक हर्षित जैन एक स्टूडेंट हमारे सूरत सेंटर पे, उन्होंने 99.99 परसेंटाइल हासिल किया है। तो ये दोनों 99 परसेंटाइल वाले बच्चे हैं। आ, इसके अलावा हमारे आ, सात बच्चे, टोटल सात बच्चे क्लासरूम के और दो बच्चे आ, हमारे डिस्टेंस लर्निंग के हैं। टोटल मिला के नाइन नाइन स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने इंडिविजुअल सब्जेक्ट्स में हंड्रेड परसेंटाइल स्कोर किया है। फिजिक्स में तीन बच्चे हैं क्लासरूम के जिनका नाम है शाश्वत सिंह रांका, कुशाग्र शर्मा, अभिषेक खंडेलवाल। ये तीन बच्चों ने फिजिक्स में हंड्रेड परसेंटाइल हासिल की है और दो बच्चे डिस्टेंस लर्निंग के हैं जिन्होंने फिजिक्स में हंड्रेड परसेंटाइल हासिल की। केमिस्ट्री में दो बच्चों ने हासिल की है हंड्रेड परसेंटाइल, वरदान वर्मा और अंश अग्रवाल। और मैथमेटिक्स में दो बच्चों ने हासिल की है, उसमें एक गर्ल भी है, अभिप्सा स्वेन मैथमेटिक्स में हंड्रेड परसेंटाइल, पल्लव गोयल मैथमेटिक्स में हंड्रेड परसेंटाइल। तो ये सात बच्चे क्लासरूम के, दो बच्चे डिस्टेंस लर्निंग, ऐसे करके नौ बच्चे हैं हंड्रेड परसेंटाइल वाले। इन सभी बच्चों को जो विशेष प्रतिभा जिन्होंने दिखाई है उन सभी बच्चों को भी बेस्ट विशेष, और जो ओवरऑल इतने अच्छी अच्छी परसेंटेजेस लेकर के बच्चे आए हैं उनको भी बेस्ट विशेष। अगर एक और कैटेगरी की बात करें, जैसे मैंने अभी ओबीसी का बताया था, तो एसटी कैटेगरी में एक स्टूडेंट है आर ए, Kota क्लासरूम से है, उनकी भी टॉप फाइव में उन्होंने अपनी परसेंटाइल हासिल की है। आ, एक स्टूडेंट है हमारा दिव्यांशु मालू, Kota Kota क्लासरूम के हैं, ये उड़ीसा उड़ीसा स्टेट के टॉपर हैं। और दिशांत कुमार डीएलपीडी के स्टूडेंट हमारे, जो दादरा एंड नगर हवेली के स्टेट टॉपर हैं। आ, <clears throat> तो इस तरह से ये हमारा JEE Main 2022 का रिजल्ट है जो बहुत ही शानदार। और इस रिजल्ट की खास उपलब्धि ये है कि Kota से क्लासरूम से, Kota क्लासरूम से सारे इंस्टीट्यूट में से जिस बच्चे ने बेस्ट परसेंटाइल हासिल की है वो Resonance के क्लासरूम का बच्चा है, Vardan Verma, with percentile of 99.998। इसके बाद बच्चे अब JEE Advance की तैयारी में जुटे हुए हैं। जिन बच्चों का कोई थोड़ा बहुत कमी रह गई JEE Main 1 में, अब वो JEE Main Session 2 के लिए तैयारी कर रहे हैं। मेरी सभी बच्चों से ये मेरा उनके लिए एक तरह से सजेशन है, गाइडेंस है कि चाहे वो किसी भी संस्थान का बच्चा हो, Resonance के हो, कहीं के भी बच्चे हों, जिन बच्चों ने अपना इस JEE Main में एक अच्छा प्रदर्शन किया है, अच्छा प्रदर्शन मैं ये मानता हूं कि जैसे मान लीजिए जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट है, तो पिछले साल जो भी कट ऑफ रहा है परसेंटाइल में, वो कट ऑफ हमारी टीम के सदस्य साइड में दिखाएंगे। उस परसेंटाइल से अगर वो दो तीन परसेंटाइल भी ऊपर हैं, है ना, तो उन बच्चों को अभी से एडवांस की तैयारी ही करनी चाहिए। ज़्यादा इस JEE Main पे आप फोकस नहीं करें। JEE Main 2 भले ही दे दें, लेकिन इसमें टाइम खराब नहीं करें, अपना एडवांस के लिए वो तैयारी करें। और जिन बच्चों की परसेंटाइल अच्छी नहीं आई है, ऑब्वियसली जिनकी परसेंटाइल पिछले साल के कट ऑफ से कम है, तो उनको ऑब्वियसली ये जो सेशन टू है उसके लिए उनको तैयारी करनी चाहिए। लेकिन जो कट ऑफ को पार कर रहे हैं पिछले साल से और दो तीन परसेंट ऊपर ही हैं, तो फिर वो सीधे ही अपने एडवांस की तैयारी में जुट जाएं। ये रूल दूसरी कैटेगरी के बच्चों के लिए भी लगता है, चाहे वो एससी के हों, एसटी के हों, ओबीसी के हों, जिनका कट ऑफ पिछले साल से इस साल का जो परसेंटाइल है वो अगर दो या तीन परसेंटाइल ज़्यादा आ रहा है उनका, तो उनको ज़्यादा वरी नहीं करनी है JEE Main की, और वो एडवांस के लिए जुट जाएं। जिन बच्चों का कट ऑफ से कम परसेंटाइल है, ऑब्वियसली उनको JEE Main 2 के लिए तैयारी करनी है और अच्छे से तैयारी करोगे, इस JEE Main Session 1 की गलतियों को दूर करते हुए JEE Main 2 की तैयारी करोगे। अभी भी लगभग कितना दस से दस बारह दिन का टाइम है, अलग अलग स्लॉट में बच्चों का आएगा, तो दस बारह दिन में अच्छे से फॉर्मूले वगैरह रिवाइज कर सकते हैं और सेशन टू में अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। और जब सेशन टू में कट ऑफ वगैरह क्लियर हो जाएगा तो उसके बाद वो तो दिख ही जाएगा उस टाइम पे, और उसके बाद तो फिर सीधे एडवांस की तैयारी में जुट जाना है। और जिन बच्चों को ऐसा लगता है कि उनका बहुत ही खराब प्रदर्शन हुआ है JEE Main 1 में और उनको लगता है कि JEE Main 2 में भी वो इतना अच्छा नहीं कर पाएंगे, तो अभी से वो टाइम वेस्ट नहीं करें और जो ड्रॉपर बैच स्टार्ट हो रहे हैं Resonance में स्टार्ट हो रहे हैं ड्रॉपर्स बैच, उन बैचेस को ज्वाइन कर सकते हैं। मैं एक बार फिर याद दिलाना चाहता हूं बच्चों को कि Resonance में बहुत शानदार पढ़ाई होती है बच्चों की, जो मेथोडोलॉजी है, जो टीचिंग पेडागोगी है, जो स्टडी मटेरियल, वो सारी चीज़ें इस हिसाब से बनाई गई हैं कि बच्चों को मक्खन की तरह से चीज़ें समझ में आती हैं, बिना कोई दिमाग पर जोर डाले बच्चों को समझ में आती हैं, बिना कोई इधर उधर अपना ध्यान डाइवर्ट करे सीधे Resonance में आएँ, अपनी पढ़ाई करें और अपने आप को सफल बनाएं। जो भी बच्चे यहाँ पढ़ाई करते हैं लगभग साठ परसेंट उनकी संभावना होती है JEE Main से JEE Advance के लिए क्वालिफाई करने की। हम लगातार कोशिश में हैं कि इस परसेंटेज को हम और भी ज़्यादा करें, लेकिन ये परसेंटेज देश का, जो पूरे देश का परसेंटेज है, उस परसेंटेज से काफ़ी ज़्यादा है। जो सक्सेस रेट JEE Main की से एडवांस में जाने की नेशनल लेवल पे होती है, आ, उससे कई उस उसकी कुछ टाइम्स ये परसेंटाइल, ये सक्सेस रेट है। तो इसमें विश्वास करते हुए आप Resonance में आएं और Resonance की पढ़ाई का फायदा उठाएं। आज जो शानदार परफॉर्मेंस बच्चों की रही है, इस शानदार परफॉर्मेंस को सेलिब्रेट करने के लिए हमारे जो सेलेक्टेड जो बच्चे अभी इसमें अच्छी परसेंटाइल लाए हैं और दूसरे बच्चे भी जिनका कट ऑफ से ज़्यादा कट ऑफ होने, मतलब परसेंटाइल आने की संभावनाएं हैं, उन बच्चों ने भी जम के डांस भी किया है। और हमारे जो दूसरे बच्चे हैं जो पढ़ रहे हैं ग्यारहवीं में, बारहवीं में, ड्रॉपर बैच हैं, जो 2023 में, 2024 में एग्जाम देंगे, उन्होंने भी आज के इस रिजल्ट का मतलब जो कल से आया है, आज बच्चों ने बहुत धूमधाम के साथ उसको सेलिब्रेट किया है। तो जिन बच्चों ने एक अच्छा परसेंटेज लाया उनको हमने सम्मानित भी किया है, उनके भी आपको मेरी टीम फोटो दिखाएगी, कुछ वीडियोस भी दिखाएंगी। और ज़बरदस्त तरीके से बच्चों ने जो डांस वगैरह किया है, दो साल के बाद बच्चों को मौका मिला है अपनी मन की भावनाओं को बाहर निकालने का, तो ज़बरदस्त तरीके से बच्चों ने वो भावनाएं दिखाई और मुझे भी उन्होंने पकड़ के कुछ डांस वांस कराया है। पसीने में पूरा तरबतर हो रहे हैं, लेकिन जो खुशी है रिजल्ट की वो, और दो साल बाद इस तरह के सेलिब्रेशन करने की, दो साल से पूरा साइलेंट थे, कोई सेलिब्रेशन नहीं हुआ, तो वो दो साल की कसर हमने इस छोटे से सेलिब्रेशन के माध्यम से निकाली। आप लोग देखें और उसका आनंद लें और अपनी सक्सेस रेट को और भी बढ़ाएं। मेरी best wishes, thank you very much.